Hey everyone, welcome to my channel my common rasoi. तो आज मैं बात करने वाली हूँ हल्की eyebrows, जिनकी eyebrows इतनी ज़्यादा हल्की होती है कि उनको जो है पेंसिल लगाकर काम चलाना पड़ता है और बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाते हैं रोज़ रोज़ के इस झंझट से। तो आपको मैं आज आपके सामने ऐसा उपाय लेकर आई हूँ, आपकी हल्की जो eyebrows हैं वो बहुत ज़्यादा गहरी हो जाएंगी और आपको परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं रहेगी। और कई बार क्या होता है, किसी किसी की पलकें भी ऐसी होती है कि उनको डेली ही eyelashes लगाने की ज़रूरत पड़ जाती है। अगर वो लोग बाहर जाते हैं तो उनके पलकों का भी ये उपाय बेहतरीन उपाय है। तो आपको करना क्या है, इसको बनाने के लिए आपको चाहिए coconutoil. Coconutoil तो सबके घर में अवेलेबल होता ही होता है, और अगर आपके घर में अवेलेबल नहीं है तो आप मार्केट में इजीली ये मिल जाता है। तो मुझे चाहिए, मैं जो है इसको स्टोर करके रखने वाली हूँ, इसलिए थोड़ा ज़्यादा बना रही हूँ, आप कम क्वांटिटी में भी बना सकते हो। तो मैंने ये चार चम्मच जो है coconutoil लिया है, आप दो चम्मच का भी बना सकते हो। उसके बाद मुझे चाहिए विटामिन ई का कैप्सूल। ये खाने में जितना अच्छा होता है, क्योंकि ये हमारी हेयर ग्रोथ जो है अच्छी बनाता है। तो ये देखिए मेरी नेल आर्ट किस तरीके की लग रही है वो ज़रूर बताना। तो मैंने लिया है विटामिन ई का कैप्सूल और उसके बाद मैं इसको जो है कट कर लेती हूँ अच्छे से। इसका ऑयल चाहिए हमें, तो इस तरीके से एक ही जो है कैप्सूल काफ़ी होगा हमारा, जो हम ये नुस्खा बनाने वाले हैं उसमें। तो इस तरीके के इसका ऑयल को इसमें डाल लेती हूँ और उसके बाद अच्छे से जो है मिक्स करती हूँ। विटामिन ई बहुत ही अच्छा होता है, अगर आप अपने फेस पर भी लगाते हो तो भी काफ़ी ज़्यादा ग्लो मिलता है इससे। और आज तो हम जो है अपनी eyebrows पर इसको लगाएंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि कितने ही एक हफ्ते में ही आपको रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा। तो दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे इस तरीके से। तब तक मैं मिक्स करती हूँ। प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए और आपकी कुछ हेल्प हो जाए। और वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे ना तो लाइक करना ना भूलें। तो इस तरीके से ये बनकर हो गया है बिल्कुल नए रेडी ये नुस्खा। इसको ट्राई किस तरीके से करना है, आप इसको जो है मालिश कर सकते हो अपने फिंगर की हेल्प से, लेकिन अगर आप फिंगर से नहीं करना चाहते, इस तरीके की आपके पास ब्रश है इस तरीके की, तो बहुत ही अच्छी बात है। आप अपने पलकों पर और अपने जो eyebrows है इस तरीके से इस ब्रश की हेल्प से इस ऑयल को लगा सकते हो। आप दिन में दो तीन बार इस ऑयल को लगाइए और एक हफ्ते में रिजल्ट आना स्टार्ट हो जाएगा आपको। लेकिन आपको डेली ही करना है, स्किप नहीं करना है कि आपने दो दिन लगाया फिर दो दिन नहीं लगाया। एक हफ्ते तक बिल्कुल ही ट्राई करना है, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन रिजल्ट बहुत ही अच्छा आएगा इससे, ये मैं कह सकती हूँ। तो मैं इसको स्टोर करके रख लेती हूँ, दस से पंद्रह दिन तक आराम से ये चल जाएगा ये ऑयल आपका। नेल आर्ट कैसी लगी है वो ज़रूर बताना प्लीज़। तो ये देखिए ये ऑयल मैं स्टोर करके रख लेती हूँ। बहुत ही कमाल का ये नुस्खा है। आप इसको नुस्खे को ट्राई करोगे, आपकी आईब्रो बहुत जल्दी जो है घनी हो जाएँगी। और मैंने इसको ट्राई किया, अब मुझे इतना अच्छा।